के जैसी बिल्कुल आपने यूज़र से डाटा इनपुट लेना है, एक नंबर इनपुट लेना है और डिसाइड करना है कि वो प्राइम है या नहीं। लेकिन अब के बाद उसने जो कंडीशन आपको दी है या जो उसने आपको चेकिंग पॉइंट दिया, उसने थोड़ी रिलैक्सेशन दे दी। उसने कहा कि तुमने उस नंबर को डिवाइड करना है, टू से तुमने डिवाइड करना स्टार्ट करना है और एंड कहाँ तक करना है, हाफ ऑफ that number. पहले तो हम स्क्वायर रूट फाइंड कर रहे थे, अब हम हाफ ऑफ that number करेंगे। तो समहाउ प्रोग्राम बिल्कुल सेम है, हमने स्लाइड से उसके अंदर चेंजेस करनी है। अगेन उसने कहा मिनिमम डिवीजर डिवाइजर जो है, जो मिनिमम डिवाइजर होगा वो टू होगा। जैसे हमने काउंटर को टू से स्टार्ट किया था ना, और उस काउंटर को कहाँ तक लेके गए थे, लार्जेस्ट फैक्टर तक। और लार्जेस्ट फैक्टर उस केस में क्या था, स्क्वायर रूट, और इस केस में क्या है, हाफ ऑफ that number. तो पहले हम स्क्वायर रूट कहीं ना कहीं कैलकुलेट करके रख रहे थे, अब हम क्या करेंगे, उस नंबर का हाफ कर लेंगे। तो मैं इसी वाले को अगर कॉपी पेस्ट करती हूँ, कर लूँ ना,
यस मैम कर लें।
मैं इसी में चेंज कर लेती हूँ। तो इसी में सिंपल सा स्लाइड सा चेंज क्या आएगा, सारा कोड बिल्कुल सेम रहेगा। आपने काउंटर को, उसने कहा कि लीस्ट डिवीजर जो है, डिवाइजर जो है वो टू है और मोस्ट जो है वो आपने उस नंबर का हाफ, तो स्क्वायर रूट वाला काम खत्म, ये हमने नहीं करना, हमने उस नंबर का हाफ रखना है। तो चाहो तो वो यहीं पे कर लो, नंबर डिवाइडेड बाय टू, आप अलग वेरिएबल ना लो, यहीं पे कर लो, तो ऐसे करने देगा वो,
तो वो मैम फिर भी उसकी वो जो कंडीशन है वो फुलफिल हो जाएगी।
फुलफिल हो जाएगी। तो बस इतना सा चेंज है।
ठीक है मैम।
इसको कंट्रोल सेव करके देख लेते हैं, रीवेरीफाई कर लेते हैं। तो फाइल का नाम है, ठीक है, लैब एट। अगेन इसको कंपाइल करके देखते हैं, जावा सी, तो कोई एरर नहीं है। नंबर मैं देती हूँ उसको thirteen, yes thirteen prime number है। और कोई नंबर क्या देना चाह रहे हो आप जिसका आपको पता हो ये प्राइम नंबर नहीं है? इवन नंबर प्राइम नहीं ना होता।
Seventy seven.
Seventy seven भी फॉल्स नहीं है क्योंकि ये इलेवन पे डिविजिबल है समहाउ और सेवन पे भी डिविजिबल है। तो आप देख रहे हो वर्किंग बिल्कुल ठीक हो रही है,
यस मैम.
आपने सिर्फ स्लाइड सा चेंज किया। तो हमारा टास्क नंबर फोर भी वाइंड अप हो गया। अब टास्क नंबर फाइव की तरफ चलते
एक मिनट मैम अपना ये नोटपैड की वो खोलना ज़रा,
नोटपैड में जस्ट आपका यहाँ पर चेंज हुआ है और उसके रूट वाला काम हमने नहीं किया, तो मेरा ख्याल है हम यहाँ से ये भी निकाल देंगे, है ना।
यस क्योंकि हमारा इस्तेमाल नहीं।
हाँ, जिसका यूज नहीं है उसको बनाकर मेमोरी जरूर हमने वेस्ट करवानी है। तो जस्ट कंडीशन।